तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं CBT1 का प्रथम चरण का जो स्कोर कार्ड निकल के आया था, मेरा यहाँ पे स्कोर कार्ड है, सूर्य प्रताप सिंह यहाँ पे लिखा हुआ है मेरा नाम। Hello everyone, welcome to the student channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे आरआरबी ALP Technician के 2018 में जो CBT1 पेपर हुआ था उसके लिए cut off क्या था। हर जोन को मैंने यहाँ पे एक जगह लिख दिया हुआ है, लगभग इसमें मैंने 10 जोन का cut off यहाँ पे लिखा हुआ है। सिर्फ ALP का cut off मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। यूआर का कितना था, ओबीसी का, एससी का और एसटी का सभी कॉलम मैंने यहाँ पे बना दिया है। अब देखिए जितने भी मैंने cut off यहाँ पे लिखे हैं राउंड फिगर में करके लिखा हुआ है, और हर एक जोन में जो cut off गया था, कहीं किसी का मान लीजिए 43.2 गया है, 35.4 गया है, तो पॉइंट के बाद की वैल्यू को मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है। बस एक आपको मोटी मोटा आइडिया आपको लग जाएगा कि किस जोन में कितना कितना यूआर में cut off था, कितना एससी में, ओबीसी में, एसटी में cut off था। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहला जो cut off है अहमदाबाद जोन का। देखिए मैं अभी आपको अपना भी स्कोर कार्ड दिखा दूंगा, CBT1 में मेरा कितना स्कोर कार्ड रहा था, नॉर्मलाइज्ड होके मेरा कितना स्कोर इम्प्रूव हुआ था, तो वो मैं अभी दिखा दूंगा। अभी थोड़ा सा हम लोग cut off के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। देखिए अहमदाबाद जो जोन था, यहाँ पे जो एम मैंने लिखा है वो मैकेनिकल के लिए है और ई जो मैंने यहाँ पे लिखा है वो इलेक्ट्रिकल के लिए है। तो ALP में अहमदाबाद जोन में जो CBT1 का cut off गया था 43 के आसपास में था और ओबीसी का cut off 35 और एससी का cut off 32 और एसटी का cut off 28 था। देखिए इसके बाद भी पॉइंट में वैल्यू थी, लेकिन मैंने उसको यहाँ पे नहीं लिखा है, बस आपको आइडिया लग जाए जिससे अब फ्यूचर में जो भी वैकेंसी आएगी ALP Technician का, तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि CBT1 को क्वालिफाई करने के लिए कितना नंबर कम से कम आपको लाना चाहिए। देखिए दूसरी बात ये यहाँ पे कि देखिए जब 2018 में जो भी cut off निकले हैं, 2022 में जो भी आपका cut off निकल के आएगा CBT1 को लेकर के जो टारगेट आप बनाएंगे उसमें जाहिर सी बात है इतना cut off नहीं रहेगा, इससे ज़्यादा ही cut off रहेगा। लेकिन अगर वैकेंसी कम रही या फिर उसके बराबर भी रही तो भी इसमें cut off में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा ही cut off जाएगा। दूसरे नंबर पे है यहाँ पे अजमेर, वहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए जो cut off था यूआर में 61 था, ओबीसी में 55 और एससी के लिए 49 और एसटी में 45। वहीं पे मैकेनिकल के लिए cut off था 53, ओबीसी में 44 और एससी में 37 और एसटी में 26। इलाहाबाद जोन में जो काफ़ी ज़्यादा इसमें वैकेंसी थी तो यूआर में जो cut off था इलेक्ट्रिकल के लिए वो 50 था और ओबीसी में 41 और एससी में 36। इसी तरह से आप एसटी में देख सकते हैं 27। मैकेनिकल में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। पूरा आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिएगा, बाकी एक एक स्कोर को बताने में थोड़ा सा वीडियो ज़्यादा लेंदी चला जाएगा। वहीं पे देखिए अब भोपाल जोन की बात करें, इलेक्ट्रिकल में 53 था जनरल का, ओबीसी में 45 था और चेन्नई में देखिए इलेक्ट्रिकल में 50 है और ओबीसी में 45, फिर 40 और 29। ये जितने भी मैं यहाँ पे स्कोर कार्ड बता रहा हूँ ये है नॉर्मलाइज्ड स्कोर।
अब मैं बता देता हूँ कि नॉर्मलाइज्ड स्कोर में अगर मैं बात करूँ जैसे गोरखपुर जोन में, गोरखपुर जोन में 40 नंबर, मेरा खुद का जोन गोरखपुर जोन है, तो 40 नंबर यूआर का था जनरल का CBT1 के लिए, 30 नंबर ओबीसी का और एससी में 30 और एसटी में 25। यहाँ पे देखिए पॉइंट में हो सकता है यहाँ पे 7 हो, यहाँ पे 2 हो, तो इससे थोड़ा सा कम तो था, लेकिन पॉइंट में वैल्यू में थोड़ा सा चेंजेस था। अब देखिए यहाँ पे जो 30 नंबर ओबीसी आया हुआ है, तो इतना मान के चलिए जो लोग 25 पाए हुए थे, रॉ Marks जिनका था 26 रॉ Marks था, कई लोग का 23 से नॉर्मलाइज होकर 30 पार चला गया था, तो लोग क्लियर कर गए थे। अब मान लीजिए नॉर्मलाइज्ड स्कोर 23 है आउट ऑफ 75, तो देखिए कितना कम स्कोर है रॉ Marks और नॉर्मलाइज होकर 30 चला गया, तो ये कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं गया था गोरखपुर का। गुवाहाटी में भी देखिए सेम उसी तरह से 40 है, 33 है, 30 है, 25 है। कोलकाता में देखिए 41 है, तो 40 जनरल में ऑन एवरेज 40 से लेकर के 50 के बीच में है। और वहीं पे देखिए ओबीसी में क्या है कि 30 से लेकर के 41, 42 के आसपास में ही जनरली सभी का कट ऑफ गया है। बाकी जो जिसमें ज़्यादा कट ऑफ चली गई है किसी किसी जोन का 50 के आसपास में है जनरल का, और ओबीसी में वो cut off 40 है। अगर 40 ये नॉर्मलाइज स्कोर है, हो सकता है वो जो स्कोर 40 अगर पाया होगा लड़का, वो हो सकता है 37 पाया हो, 3 नंबर बढ़ गया हो। आउट ऑफ 75 की मैं बात कर रहा हूँ। नॉर्मलाइज स्कोर जब बढ़ता है तो पिछली बार बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्कोर बढ़ा हुआ था CBT1 में भी और CBT2 में। तो इस आधार पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से ALP में जो CBT1 का क्वालिफिकेशन था, ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर था, सभी लोगों को पता है, और फ्यूचर में भी CBT1 qualifying ही रहेगा जहां तक मुझे लगता है। तो क्वालिफाइंग पेपर में बहुत ज़्यादा स्कोर करने की ज़रूरत नहीं है, आप इतना कोशिश रखिए कि कम से कम सेवन सिक्सटी परसेंट नंबर आप लेकर आएँ। बाकी कुछ जोन में अगर वैकेंसी कम रहती है तो आपको उसमें बेहतर स्कोर करना पड़ेगा। टोटल 75 क्वेश्चन का पेपर रहता है। अब यहाँ पे ये ध्यान देना होगा कि जब भी आप जोन सेलेक्ट करेंगे, जब भी आप फॉर्म भरेंगे, तो उसमें थोड़ा सा सावधानी आपको बरतनी रहेगी कि कौन सा जोन आपको चूज करना चाहिए, कहाँ का कट ऑफ ज़्यादा जा सकता है। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन के आधार पे ये सब चीज़ें करनी चाहिए। बाकी कोई एग्जैक्ट तो बता नहीं सकता कि किस जोन का कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाएगा, किसका कम जाएगा, क्योंकि अभी देखिए क्या है कि एनटीपीसी में जो गोरखपुर जोन है, ALP में कट ऑफ कितना कम है, लेकिन एनटीपीसी में गोरखपुर जोन का जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा गया हुआ है एनटीपीसी में। उसके बाद से ग्रुप डी में अभी जो रिजल्ट आया हुआ है, ग्रुप डी में भी गोरखपुर जो जोन है उसमें टॉप 3 में है, ये सबसे ज़्यादा कट ऑफ में टॉप 3 में है ये तीसरे नंबर पे, और लगभग 70 नंबर के आसपास में गया हुआ है, 69 के आसपास में यूआर का कट ऑफ है ग्रुप डी में नॉर्मलाइज स्कोर। तो होता क्या है कि बहुत से लोग यूट्यूब से देख करके, बहुत से यूट्यूबर से समझ जाते हैं कि इस जोन का कट ऑफ कम जाता है, पिछली बार कम गया था, तो बहुत से लोग उसमें फॉर्म फिलअप कर देते हैं और अगली बार उसमें कट ऑफ ज़्यादा चला जाता है। तो अभी मैं आपको अपना स्कोर दिखा देता हूँ, मेरा जो CBT1 में कितना मैंने स्कोर किया हुआ था, कितना मैंने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हुए थे, कितने मेरे क्वेश्चन गलत थे। तो आइए देख लेते हैं मेरा क्या स्कोर रहा था CBT1 में। तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं CBT1 का प्रथम चरण का जो स्कोर कार्ड निकल के आया था, मेरा यहाँ पे स्कोर कार्ड है, सूर्य प्रताप सिंह यहाँ पे लिखा हुआ है मेरा नाम।
और इसमें मैं कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था ये देख लेते हैं। देखिए मेरा आउट ऑफ 75 जो Marks था, 49 नंबर Marks था मेरा, और pro rated mark out of 166 गया था और नॉर्मलाइज्ड होके मेरा Marks था 72 गया था। मतलब देखिए यहाँ पे 23 नंबर के आसपास में मेरा नंबर स्कोर हुआ, इंक्रीज किया था नॉर्मलाइज। तो देखिए कितना ज़्यादा नंबर इंक्रीज हुआ है, 49 से लेकर के सीधे नॉर्मलाइज स्कोर 72 चला गया है। और मेरा एग्ज़ाम जो ट्रेड था वो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड था, मैंने भरा हुआ था कि पार्ट सेकंड स्टेज में जब पार्ट बी में मेरा पेपर होगा वो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड रहेगा। तो यहाँ पे देखिए 49 नंबर है और नॉर्मलाइज्ड होकर 72 चला गया। तो इसी तरह से बहुत ज़्यादा लोगों का स्कोर कार्ड CBT 1 में भी इंक्रीज हुआ था और CBT 2 में भी इंक्रीज हुआ था। अगर रॉ Marks के आधार पे भी देखा जाए तब भी मेरा स्कोर अच्छा था और मैंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं अटैम्प्ट किए थे, उतना ही अटैम्प्ट किया था कि मेरा मुझे लगता है कि करीब मैं सिक्सटी सिक्सटी के आसपास में क्वेश्चन अटैम्प्ट किया हुआ था और सात आठ क्वेश्चन मेरे गलत हुए थे CBT 1 में। तो इसी आधार पे मेरा 49 Marks यहाँ पे बन रहा था। तो यहाँ पे अगर, अगर आप स्कोर अच्छा करना चाहते हैं 75 में तो आपको यहाँ पे जितने भी मैंने कट ऑफ बताए हैं उसको आप देख लीजिएगा और उसी अनुसार आप CBT 1 का टारगेट बनाइएगा। बाकी देखिए CBT 1 की अलग से प्रिपरेशन नहीं होती है, जो भी सिलेबस CBT 1 में है वही सिलेबस CBT 2 में भी इंक्लूडेड है और उसमें कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट इंक्लूड हो जाते हैं। तो हो सकता है कि इस बार CBT 1 और CBT 2 में बहुत ज़्यादा गैप ना मिले, तो CBT 2 के जो भी सिलेबस हैं उसको भी आपको साथ में पढ़ते रहना चाहिए। और मेरे चैनल पे जो भी ALP का वीकली स्टडी प्लान है आप उसको भी देख सकते हैं, उसका प्लेलिस्ट मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। मैंने 8 वीक तक का स्टडी प्लान बता दिया हुआ है और जितने भी लोग उसको फॉलो कर रहे हैं डेफिनेटली उनको फ़ायदा हो रहा है। और मैं कोशिश करूँगा कि जितने भी सिलेबस हैं उसको कवर करा दूँ सारे वीकली स्टडी प्लान में, और उसमें मैं रिवीजन को भी कंटिन्यू रखूँगा। इसके अलावा भी अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चाहे तो the student को आप Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, आईडी है at the rate the student dot study. Thank you, all the best.